नमस्कार किसान भाइयों, कैसे हैं आप लोग? मैं गोविंद पटेल और देख रहे हैं खेती की पाठशाला यूट्यूब चैनल। यूरिया के बाद अगर कोई भी Fertilizer है जो सबसे ज़्यादा बिकता है तो वो है डीएपी। डीएपी का यूज़ सबसे ज़्यादा यूज़ होता है पंजाब में। हालांकि डीएपी का तो यूज़ लगभग पूरे के पूरे भारत में अच्छे तरीके से होता है। तो फिर आज के यार वीडियो में हम लोग ने देखेंगे कि ये जो डीएपी इतने इतना ज़्यादा किसान यूज़ क्यों करता है तथा डीएपी में ऐसे क्या खास है तथा डीएपी कैसे बना है और हम लोग डीएपी को घर में कैसे बना सकते हैं। ये दोस्तों डीएपी की एक सबसे जो खास बात मैंने जो किसानों से बात करी तो मेरे को पता लगा कि डीएपी का सबसे अच्छी बात यह है कि वो पोर्टेबल है। कहने का मतलब वो इतना छोटे आकार में है और एक अच्छे तरीके से उसको देने में सुविधा होता है किसानों को और उसका रिजल्ट जल्दी दिखाता है फसल पे। तो फिर ना देखते हैं कि डीएपी में ऐसे क्या चीज़ होता है। डीएपी का फुल फॉर्म होता है डाई अमोनियम। इसमें अट्ठारह परसेंट होता है नाइट्रोजन और छियालीस परसेंट होता है फास्फोरस, जिसमें से साढ़े पंद्रह परसेंट अमोनियम फॉर्म में देता है। क्या होता है कि कोई भी जैसे कि हम लोग यूज़ कर यूरिया, उसमें ना होता है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन कन्वर्ट होता है अमोनियम में, अमोनियम कन्वर्ट होता है नाइट्रेट में, उसके बाद पौधे उसको लेता है। तो डीएपी में नाइट्रोजन का एक अगला स्टेप अमोनियम को दिया रहता है कि उसमें लगभग 15.5 परसेंट अमोनियम रहता है, तो उसमें 2.5 परसेंट यूरिया भी उसमें मिला के उसको बनाया जाता है। उसके बाद आते हैं कि इसमें फास्फोरस में क्या रहता है। फास्फोरस इसमें होता है छियालीस परसेंट, जिसमें से लगभग 39.5 परसेंट इसमें वाटर सोल्यूबल फास्फोरस का यूज़ किया जाता है। कोई भी Fertilizer जो पानी में घुलनशील है तो उसका असर जल्दी दिखता है, खासकर हमारे जो नॉर्मल Fertilizer होते हैं। तो इसीलिए उसके वाटर सोल्यूबल फॉर्म में होना फास्फोरस का और सेकेंड यूरिया का अमोनियम फॉर्म में देना। इससे क्या होता है कि जैसे ही हम लोग इसको खेत में डालते हैं तो तुरंत असर दिखाना शुरू कर देता है। तो फिर देखते हैं कि हम लोग डीएपी को घर में भी बना सकते हैं क्या। बिल्कुल आप लोग ना डीएपी को चाहे तो घर में भी बना सकते हैं। सिंपल था, उसमें होता है अट्ठारह परसेंट नाइट्रोजन और उसमें होता है छियालीस परसेंट फास्फोरस। देखिए क्या होता है कि हमारे पास जो अक्सर जो खाद आता है यूरिया आता है जिसमें छियालीस परसेंट रहती है और फास्फोरस के लिए आता है सिंगल सुपर फास्फेट जिसमें सोलह परसेंट उसमें फास्फोरस रहती है। तो अगर हम लोग डीएपी घर में बनाना चाहते हैं जो कि अट्ठारह और छियालीस के जो भाग में रहती है, तो उसके लिए आपको साढ़े उनचालीस के जी आपको चाहिए यूरिया, फास्फोरस चाहिए लगभग दो सौ सत्तासी के जी, जिसको हम लोग सिंगल सुपर फास्फेट की मैं अगर बात करूँ, आप मिक्स कर देते हैं कम्बिनेशन, तो उसमें जो पचास के जी जैसे आप निकाल के अपने खाद में डालते हैं तो पचास के जी डीएपी इतना उसमें अट्ठारह और छियालीस परसेंट नाइट्रोजन और फास्फोरस की कम्बिनेशन रहती है। डीएपी से संबंधित वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो आप कर दीजिएगा लाइक, और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब, तो उसके बगल में घंटी वाले आइकन को कर दीजिए प्रेस, जिससे कि जब भी खेती से संबंधित नया वाला वीडियो डाले तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो यार वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।